मैं उस आदमी से नहीं डरता जिसने 10,000 किक्स की प्रैक्टिस एक बार की हो बलकि मैं उस आदमी से डरता हूँ जिसने एक किक्स की प्रैक्टिस 10,000 बार की हो हालाद भार में जाएं मैं आवसरों का निर्मान करता हूँ एक आसान जीवन के लिए प्रात्ना मत करो ऐसी शक्ति के लिए प्रात्ना करो जिससे एक कठिन जीवन जी सको शक करने वाले बोले आदमी उड़ नहीं सकता काम करने वाले बोले हो सकता है लेकिन हम प्रयास करेंगे और आखिरकार एक चमकती सुबह वे उपर उड़ गए जबकि शक करने वाले नीचे से देखते रह गए असफलता से मट डरू असफलता नहीं बलकि छोटा लक्ष बनाना अपराध है महान प्रयासों में असफल होना भी शांदार होता है अगर आप अपनी जिंदगी से प्यार करते हैं तो वक्त मत बरबाद करें क्योंकि वो वक्त ही है जिससे जिंदगी बनी होती है बात ये है कि बहता हुआ पानी कभी सरता नहीं है इसलिए बस बहते रहो सफल योद्धा ओसत आदमी है जिसके पास लेजर जैसा फोकस है अगर आप हर चीज में अपने लिए एक सीमा निर्धारित कर देंगे शारीरिक या कुछ और वो आपके काम आपके जीवन में फैल जाएगा कोई सीमाई नहीं सिर्फ पठार हैं और आपको वहाँ रुकना नहीं है आपको उनसे आगे जाना है ध्यान देजिए कि सबसे कठोर पेड़ सबसे आसानी से तूड़ जाते हैं जबकि बास या विलो हावा के साथ मुड़कर बच जाते हैं कल की तैयारी आज का मुश्किल काम है यदि आप किसी चीज के बारे में सोचने में बहुत अधिक समय लगाते हैं तो आप उसे कभी कर नहीं पाएंगे अमर्ता की कुंजी पहले एक याद रखने लायक जीवन जीने में है किसी भी चीज का अधिकार मन में शुरू होता है सचमुच जीना दूसरों के लिए जीना है मैं इस दुनिया में आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए नहीं हूँ और आप इस दुनिया में मेरी उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए नहीं है जितना एक मूर्ख व्यक्ति किसी बुद्धिमानी भरे उत्तर से नहीं सीख सकता उससे अधिक एक बुद्धिमान एक मूर्खता पूंड प्रशन से सीख सकता है हमेशा आपने वास्तविक रूप में रहो, खुद को व्यक्त करो, स्वेम में भरोसा रखो, बाहर जाकर किसी और सफल व्यक्तित्व को मत तलाशो और उसकी नकल मत करो गल्तियां हमेशा शमा की जा सकती हैं यदि आपके पास उन्हें स्विकारने का सहास हो चीजों को ऐसे लें, जैसी वे हैं, जब गुसा मारना हो, तब गुसा मारें, जब लात मारनी हो, लात मारें जल्दी गुसा करना, जल्दी आपको मूर्ख साबित कर देगा जैसा आप सोचते हैं, वैसा आप बन जाएंगे ये रोज का बढ़ना नहीं, बलकि रोज का घटना है, जो बेकार है, उसे हटा दो खुश रहो, लेकिन कभी संतुष्ट मत रहो जानना काफी नहीं है, हमें उसे लागू करना चाहिए, इक्चा काफी नहीं है, हमें करना चाहिए एक अच्छा सिक्षक, अपने ही प्रभाव से अपने विध्यारतियों को बचाता है दूसरों की आलोचना करना और उनकी भावना को ठेस पहुचाना आसान है, लेकिन खुद को जानना पूरी जिंदगी ले लेता है जितना अधिक हम चीजों को महत्व देते हैं, उतना कम हम खुद को मान देते हैं जीवन की लडाई में हमेशा शक्तिशाली या तेजव्यक्ति नहीं जीतता बलकि अभी या बात में जो जीतता है वो वो होता है, जो सोचता है कि वो जीत सकता है सभी आत्मग्यान ग्यान की ओर ले जाते हैं अगर मैं तुम्हें कहूं कि मैं अच्छा हूं तो शायद तुम कहोगे कि मैं घमंड कर रहा हूं लेकिन अगर मैं कहूं कि मैं अच्छा नहीं हूं तो तुम जानते हो कि मैं जूट बोल रहा हूं याद रखिए कोई भी व्यक्ति तब तक नहीं हारता जब तक वो हिम्मत नहीं हारता अभ्यास परिपूंड बनाता है लंबे समय तक अभ्यास करने के बाद हमारा काम प्रकृतिक कौशर पूंड तेज और स्थिर हो जाता है नकारात्मक विचारों को अपने मन में प्रवेश करने की अनुमती ना दें क्योंकि वे वो जंकार होती हैं जो आत्म विश्वास कम कर देती है अतरिक प्रयास करने को अपनी द्यानिक आदत का हिस्सा बना लें कभी भी मुसीबत को तब तक मुसीबत में ना डाले जब तक मुसीबत आपको मुसीबत में ना डाले मैं जान भूच कर किसी का अपमान नहीं करूँगा ना ही आसानी से अपमानित होँगा जो अन्भिग्य हैं कि वे अंधेरे में चल रहे हैं वे कभी प्रकाश की तलाश नहीं करेंगे अगर तुम कल फिसलना नहीं चाहते तो आज सच बोल दो